मेरे प्यारे देश्वासियों, कुछ दिन बाद ही पाच जून को पुरी दुनिया विश्व परियावरन दिवस मनाएगी विश्व परियावरन दिवस पर इस साल की थीम है बायो डाइवर्सिटी याने जैव विवीदिता वर्तमान परिस्तितियों में यह थीम विशेश रुप से महत्वपून है लोगडाउन के दोरान पिछले कुछ हपतों में जीवन के रप्तान थोड़ी धीमी जरूर हुई है लेकर इससे हमें अपने आसपास परकूती की समरुद्ध विवित्ता को जैव विवित्ता को करीब से देखने का आउसर भी मिला है आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदुशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सून रहे हैं अनेक जगहों से जानवरों के उनमुक्त विचरण की खबरे भी आ रही हैं मेरी तरह आपने भी सोशल मीडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा पढ़ा होगा बहुत लोग कह रहे हैं लिख रहे हैं तस्वीरे साजा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूर दूर पहाडियां देख पा रहे हैं दूर दूर जलती हुई रोशनी देख रहे हैं। इन तस्विरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल्प गुठा होगा। क्या हम उन द्रश्यों को ऐसे ही बना रह सकते हैं। इन तस्विरों ने लोगों को प्रकृति के लिए कुछ करने की प्रेणा भी दिया है। नदिया सदा स्वच्चर हैं पसुपक्षियों को भी खुल कर जीने का हक मिले। आसमान भी साप सुथरा हो। इसके लिए हम प्रकृति के साथ तालमेल बिठा कर जीवन जीने की प्रेणा ले सकते हैं। मेरे प्यारे देशवासियों हम बार बार सुनते हैं जल है तो जीवन है जल है तो कल है लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी हैं। वर्षा का पानी बारिस का पानी यह हमें बचाना है एक एक बूंद को बचाना है गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं परंपरागत बहुत सरल उपाय है उन सरल उपाय से भी हम पानी को रोक सकते हैं पांच दिन, साथ दिन भी अगर पानी रुका रहेगा, तो धर्ती मा के पास बुझाएगा, पानी फिर जमिन में जाएगा, वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा, और इसलिए इस वर्शारूतु में हम सब का प्रयास रहना चाहिए, कि हम पानी को बचाएं, पानी को समुर प्रक्षन करें, मेरे प्यारे देशवासियों, स्वच्छ पर्यावरन सीधे हमारे जीवन, हमारे बच्चों के भविश का विशा है, इसलिए हमें व्यक्तिकत स्तर पर भी इसकी चिंता करनी होगी, मेरा आप से अनुरोध है, कि इस पर्यावरन दिवस पर कुछ पेड अव होशलें, जिस से प्रकुरूती के साथ आपका हर दिन का रिस्ता बना रहे है, हाँ, गर भी बढ़ रही है, इसलिए पक्षियों के लिए पाने का इंतिजाम करना मद भूलिएगा